हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मल्टीप्लिकेशन के बारे में। मल्टीप्लिकेशन का मतलब होता है कि ज़रब। Adding the same number several times is called repeated addition, यानी कि जब हम एक ही नंबर को बार बार ऐड करेंगे तो उसको बोलते हैं रिपीटेड एडिशन, यानी कि बार बार जमा करना। रिपीटेड मतलब होता है कि बार बार, एडिशन मतलब होता है जमा करना। Repeated addition of the same number is called multiplication, यानी कि जब हम उसी नंबर को फिर बार बार ऐड करेंगे तो उसको बोलते हैं multiplication. Look, read and learn, यानी कि देखो, पढ़ो और सीखो। There are two groups of pens and each group has three pens, यानी कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर पेन्स के दो ग्रुप है, एक ग्रुप है ये वाला और दूसरा ग्रुप है ये वाला। हर एक ग्रुप में तीन तीन पेन्स है। Clearly we have three plus three is equal six pens, यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पर तीन पेन है और यहाँ पर तीन पेन है। जब हम इन पेन्स को जमा करेंगे तो हमारे पास टोटल कितने पेन्स हैं, six pens. So three taken, यानी कि सो थ्री टेकन टू टू, इसलिए जब हमने थ्री को दो बार लिया तो थ्री प्लस थ्री वो किसके बराबर आ जाएगा, सिक्स के बराबर। We write it as three into two is equal, यानी कि हम लिख सकते हैं कि थ्री को जब हमने टू टाइम्स यानी कि थ्री इंटू टू वो किसके बराबर आ गया, सिक्स के बराबर। We say that three multiplied by two is equal, हम कह सकते हैं कि जब हमने थ्री को टू के साथ मल्टीप्लाई किया वो किसके बराबर आ गया, सिक्स के बराबर। In other words we say that the product of three and two is, यानी कि दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं थ्री और टू का प्रोडक्ट जो है वो किसके बराबर है, सिक्स के बराबर। Three into two is equal to six is called a multiplication factor, यानी कि थ्री इंटू टू वो किसके बराबर आ गया, सिक्स के बराबर। इसको हम बोलते हैं multiplication factor. There are three groups of five oranges, यानी कि यहाँ पर तीन ग्रुप्स हैं, हर एक ग्रुप में पाँच पाँच संतरे हैं। Clearly we have five plus five plus five is equal fifteen orange, यानी कि हम, हम, हम यहाँ पर साफ साफ देकर है कि पाँच जमा पाँच और पाँच जब हम इनको ऐड करेंगे तो वो किसके पर, यानी कि हमारे पास कितने संतरे हैं, पंद्रह संतरे। सो फाइव टेकन थ्री टाइम्स, यानी कि जब हमने पाँच को तीन बार लिया, जब पाँच बार एडिशन, पाँच को तीन बार ऐड किया, five plus five plus five वो किसके बराबर आ गया, फिफ्टीन के बराबर। हम लिख सकते हैं फाइव इंटू थ्री वो किसके बराबर आ गया, फिफ्टीन के बराबर। We say that five multiplied by three is equal to, यानी कि हम कह सकते हैं कि जब हमने फाइव को थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया वो किसके बराबर आ गया, फिफ्टीन के बराबर। इन अदर वर्ड्स, दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं फाइव और थ्री का प्रोडक्ट जो है वो किसके बराबर आता है, फिफ्टीन के बराबर। Five into three is equal to, यानी कि फाइव को जब हमने मल्टीप्लाई किया थ्री के साथ वो किसके वो क्या आता है, फिफ्टीन, उसको भी बोलते हैं हम multiplication factor.
उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर ए है write the multiplication fact for each, यानी कि हर एक में हमें यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन फैक्ट लिखना है। पहला पार्ट हमें देकर है, जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर दो ग्रुप्स है मैंगोज़ के और हर एक ग्रुप में तीन तीन मैंगोज़, यानी कि एक ग्रुप में कितने मैंगोज़ है, तीन मैंगोज़, और ग्रुप्स कितने हमारे पास दो, तो थ्री इंटू टू यानी कि टोटल कितने हैं mangoes, one two three four five six, six के बराबर। इसी तरह यहाँ पर कितने ग्रुप्स हैं, वन टू थ्री फोर, और हर एक ग्रुप में कितने कप्स हैं, one two three four five six seven eight, यानी कि हर एक ग्रुप में एट कप्स है और ग्रुप्स कितने हैं चार, तो एट को जब हम फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे वो बन जाएगा थर्टी टू के बराबर। इसी तरह हमारे पास थर्ड पार्ट है, यहाँ पर जो है यहाँ पे टोमेटोज़ है, तो टोमेटोज़ कितने, तो हमारे पास दो ग्रुप है, हर एक ग्रुप में चार चार टोमेटोज़, यानी कि टोमेटोज़ है हमारे पास चार और ग्रुप है हमारे पास दो, तो फोर को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ, यहाँ गिनेंगे one two three four five six seven और एट के बराबर। इसी तरह फोर्थ पार्ट है, यहाँ पर हमारे पास संतरे हैं, ग्रुप्स तीन हैं और हर एक ग्रुप में संतरे कितने हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, यानी कि फाइव संतरे, पाँच संतरे हैं, ग्रुप कितने हैं तीन। जब हम इनको गिनेंगे five into three is equal to fifteen के बराबर। ये दो पार्ट आप खुद ही करेंगे। उसके बाद है multiplication tables. Before going through the chapter let us revise the multiplication tables which we have learn in class, यानी कि इस चैप्टर में जाने से पहले हम मल्टीप्लिकेशन टेबल्स को रिवाइज करेंगे जो हमने क्लास फर्स्ट में सीखे हैं। Two table of two, three, four, five, six, seven, eight, nine और टेन। तो ये टेबल जो है ये आप पहले याद करेंगे, उसके बाद हम कल इंशाल्लाह क्वेश्चंस पढ़ेंगे।